हेलो स्टूडेंट, आज की क्लास में हम करेंगे एक्सरसाइज 14.1 का question number six. Question number six क्या था हमारे पास? The table below shows the daily expenditure on food of 25 households in a locality. Daily expenditure in rupees hundred minus one hundred से वन फिफ्टी तक थे, वन फिफ्टी से टू हंड्रेड, टू हंड्रेड से टू फिफ्टी, टू फिफ्टी से थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड से थ्री फिफ्टी। तो नंबर ऑफ हाउस होल्ड्स कितने थे? हंड्रेड से वन फिफ्टी तक थे फोर, फिर आगे थे five, twelve, two, two. Find the mean daily expenditure on food by a suitable method. तो क्या करेंगे हम, ये टेबल मैंने बना लिया है। डेली एक्सपेंडिचर इन रुपीज ये चीज थी, नंबर ऑफ हाउस होल्ड्स हमारे पास ये था। अब क्लास मार्क्स हम कैसे निकालते थे, एक्स आई, तो फॉर्मूला होता था हमारे पास upper limit plus lower limit, lower limit upon करते थे टू। तो क्या करेंगे, हंड्रेड प्लस वन फिफ्टी कर लेंगे, hundred plus one fifty upon two कितना आ जाएगा हमारे पास, टू फिफ्टी अपॉन टू, तो कितना आएगा हमारे पास वन ट्वेंटी फाइव। नेक्स्ट इन दोनों को ऐड करेंगे, अपॉन करेंगे टू, तो आएगा वन सेवेंटी फाइव। नेक्स्ट आ जाएगा हमारे पास टू टू फाइव, नेक्स्ट आएगा टू सेवन फाइव, नेक्स्ट आ जाएगा हमारे पास थ्री टू फाइव। अब देखो यू आई, यू आई का फॉर्मूला था हमारे पास X I minus A upon H. A क्या था हमारे पास, एज्यूम मीन। तो यहाँ पर एज्यूम मीन कैसे निकालते थे, मिड वैल्यू देखते थे हम एक्स आई की, मतलब क्लास मार्क्स की। तो one two three four five, two ऊपर से छोड़ दो, टू यहाँ से, तो ए की वैल्यू कितनी ले ली हमने, एज्यूम मीन ले लिया टू ट्वेंटी फाइव, ये लिख ले लिया। तो मैं यहाँ पर लिख लेती हूँ एज्यूम मीन को डिनोट करते थे हम ए से, इज इक्वल टू कितना आया टू टू फाइव। अब एच, एच क्या होता था हमारे पास, क्लास साइज, या फिर इसको हम विड्थ ऑफ क्लास भी बोलते हैं। तो width of class H is equal to इन दोनों का डिफरेंस हंड्रेड और वन फिफ्टी, कितना फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन, कितना डिफरेंस था हमारे पास फिफ्टी का, तो एच कितना आ जाएगा फिफ्टी। वैल्यू पुट कर लेंगे, U I is equal to X I minus A था हमारे पास two, two two five upon H था हमारे पास फिफ्टी। अब यहाँ पर तो कितना आ जाएगा one twenty five minus two two five upon आएगा फिफ्टी। जब सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास माइनस टू। नेक्स्ट हम वैल्यू पुट करेंगे, सॉल्व करेंगे तो आएगा माइनस वन, नेक्स्ट आ जाएगा जीरो, फिर आएगा वन, फिर आएगा टू। अब यहाँ पर एफ आई यू आई, तो F I number of households थे और यू आई ये था फोर इंटू माइनस टू, कितना आएगा minus eight, five into minus one minus five, twelve into zero zero, two into one two, two into two four.
अब नेक्स्ट हम क्या करेंगे, टोटल तो ऐड कर लेंगे किसको, नंबर ऑफ हाउस होल्ड्स को, summation of F I. Summation of F I का मतलब क्या होता है, होता था इन सबको ऐड कर लो। तो जब ऐड करेंगे हमारे पास कितना आ जाएगा, फाइव और फोर नाइन, और ये जब इनको ऐड करेंगे तब आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। अब summation of F I U I इन सबको भी हम ऐड कर लेंगे, तो माइनस एट माइनस फाइव ये आता था माइनस थर्टीन, फोर और टू ये आता है हमारे पास सिक्स। तो जब इसको सॉल्व करेंगे ऐड करके हमारे पास आ जाएगा माइनस सेवन। एज्यूम मीन हमारे पास टू ट्वेंटी फाइव था, विड्थ ऑफ क्लास हमारे पास फिफ्टी थी। नेक्स्ट हमने क्या निकालना था, मीन। तो जब हम मीन निकालेंगे, मीन का फॉर्मूला, मीन को हम रिप्रेजेंट करते थे एक्स बार से, और फॉर्मूला क्या था, सबमिशन ऑफ, फॉर्मूला था हमारे पास A plus summation of F I U I upon आएगा summation of F I into H, into में आएगा ये। और ये किसका फॉर्मूला था, ये होता था हमारे पास स्टेप डेविएशन का, ठीक है। स्टेप डेविएशन मीन जब हम निकालते थे तो एक्स बार क्या करेंगे, वैल्यूज पुट कर देंगे। ए की वैल्यू थी two two five plus summation of F I U I कितना था हमारे पास, minus seven upon summation of F I कितना था हमारे पास ट्वेंटी फाइव, और एच की वैल्यू कितनी आई थी हमारे पास फिफ्टी। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी, तो कितना आ जाएगा टू टू फाइव, और ये माइनस का सेवन था इंटू टू थे तो माइनस फोर्टीन आ जाएगा। तो जब टू टू फाइव से इसको लेस करेंगे कितना आएगा हमारे पास टू वन वन। तो एक्स बार की वैल्यू कितनी आ गई टू वन वन। तो क्या लिखेंगे हम, hence mean daily expenditure on food is कितने रुपीज आए हमारे पास, रुपीज आए टू वन वन, ठीक है। तो ये हमारे पास आंसर है two one one. Question number seven है हमारे पास, to find out the concentration of S O two in the air in parts per million that is P P M, the data was collected for thirty localities in a certain city and a percentage below. तो ये दी हुई थी हमारे पास concentration of S O two in P P M. P P M क्या होता था हमारे पास, पार्ट्स पर मिलियन, ठीक है, zero point zero zero, zero point zero four, इसकी रेशियो तो फ्रीक्वेंसी थी फोर, जीरो पॉइंट जीरो फोर से जीरो पॉइंट जीरो एट इसकी फ्रीक्वेंसी थी nine, zero point zero eight nine, आगे ये टेबल गिवन था। Find the mean concentration of S O two in the air. तो क्या करेंगे हम, सॉल्व करेंगे। पहले हमने एक, अ, वो टेबल बना लिया जो हमारे पास गिवन था, concentration of S O two in P P M, frequency ये थी हमारे पास। क्लास मार्क, तो क्लास मार्क हम कैसे निकालेंगे, upper limit Upper limit plus lower limit upon two. इन दोनों को ऐड करेंगे, अपॉन कर देंगे टू, तो कितना आएगा जीरो। इन दोनों को ऐड करेंगे तो zero point zero four upon two यही आएगा हमारे पास। तो इसको सॉल्व करके आएगा zero point zero two. Next इन दोनों को ऐड करेंगे, डिवाइड करेंगे टू से, तो कितना आएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स। नेक्स्ट दोनों को ऐड करेंगे, डिवाइड करेंगे टू से, आएगा ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो। नेक्स्ट आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन फोर, नेक्स्ट आएगा ज़ीरो पॉइंट वन एट और नेक्स्ट आएगा ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो। अब U I is equal to X I minus A upon H. तो ए क्या था हमारे पास? एज्यूम मीन। एज्यूम मीन हम मिड वैल्यू लेते थे यहाँ से, तो one two three four five six. अब यहाँ पर इवन नंबर आ गए हमारे पास, तो या तो आप थर्ड वैल्यू को ले लो या फिर आप फोर्थ को ले लो, किसी को भी ले सकते हो। तो मैंने यहाँ से एज्यूम मीन की वैल्यू ले ली ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख लेती हूँ एज्यूम मीन, किससे डिनोट किया था इसको? ए से। ये मैंने ले ली zero point one zero. H हमारे पास होता था विड्थ ऑफ क्लास, तो इन दोनों का डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस कितना आएगा हमारे पास? क्या लिखते थे हम इसको? Width of class, width of class H से डिनोट किया था। डिफरेंस इनका ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर ही आएगा, तो कितना आ जाएगा? U I is equal to X I minus A की वैल्यू थी zero point one one zero upon H की वैल्यू थी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर। तो इसको सॉल्व कर लेंगे। एक्स आई था ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू माइनस करेंगे हम ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो अपॉन में लिखेंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा माइनस का टू, आगे वैल्यूज पुट करेंगे तो हमारे पास सॉल्व करके आएगा माइनस वन, नेक्स्ट आएगा ज़ीरो, नेक्स्ट आएगा वन, टू और थ्री। जब यहाँ पर वैल्यूज पुट करेंगे तो ये वाली वैल्यूज आएँगी। अब एफ आई यू आई करेंगे। एफ आई था फ्रीक्वेंसी, यू आई हमारे पास ये आया था, तो फोर इंटू माइनस टू कितना होता है? Minus eight, nine into minus one minus nine, nine into zero zero, two into one two, four into two eight, two into three six. उसके बाद हम करेंगे टोटल, तो टोटल में इन सबको ऐड कर दो, सबमिशन ऑफ एफ आई। जब इनको ऐड करेंगे तो ऐड करके हमारे पास कितना आएगा? थर्टी। और जब summation of F I U I करेंगे, summation of F I U I इनको ऐड करेंगे तो देखो यहाँ पर ये माइनस की वैल्यू थी, ये आ गया माइनस सेवनटीन, और ये प्लस की वैल्यू थी, ये प्लस का आ गया एट और टू टेन और सिक्स सिक्सटीन, ये आ गया सिक्सटीन। तो यहाँ पर वैल्यू आ गई माइनस वन। अब हमने मीन निकालना था, तो मीन को हम रिप्रेजेंट करते थे एक्स बार से। फॉर्मूला क्या होता था? A plus summation of F I U I upon summation of F I into H. Step deviation method था ये, ठीक है। तो क्या करेंगे, एक्स बार वैल्यूज हमारे पास सारे के सारे हैं, हमने जस्ट पुट करनी है। ए की वैल्यू थी ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो, Plus summation of F I U I कितना था हमारे पास? Minus one summation of F I ये था हमारे पास थर्टी इंटू एच की वैल्यू थी हमारे पास ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर। तो हम इसको सॉल्व कर लेंगे, कितना आएगा? ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो माइनस का आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर अपॉन में आया थर्टी। तो इससे इसको डिवाइड कर लो, कितना आ जाएगा जब इसको डिवाइड करेंगे? ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो, और जब थर्टी से ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर को हम डिवाइड करेंगे तब हमारे पास आ जाएगा पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो थ्री वन ज़ा थ्री फोर फोर, तो वन थ्री थ्री आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। थ्री थ्री नेक्स्ट ऐसे ही आता रहेगा। तो इसको मैं लिख लेती हूँ, कितना आ गया ये? Zero point zero zero one three three, ये आ गया हमारे पास। तो एक्स बार जब ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो से इसको लेस करेंगे तब हमारे पास क्या आंसर आ जाएगा? Zero point nine eight seven, ये आ गया अप्रोक्सीमेशन में, ये आंसर आ गया हमारे पास, ठीक है। तो लास्ट में क्या लिखेंगे हम? Therefore mean concentration concentration of S O two in the air is कितना आ गया हमारे पास? Zero point nine, zero point zero आएगा यहाँ पे, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो, क्योंकि ज़ीरो तो एक ज़ीरो भी आएगा, ये आएगा zero point zero nine eight seven, तो zero point zero nine eight seven P P M, ठीक है। Thank you class.